Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में अगेन मैं आपके लिए एक मास्टर क्लास लेकर आया हूं। आज जो प्लगइन हम यूज़ करने वाले हैं वो है Waves Vocal Rider. काफ़ी अमेजिंग प्लगइन है। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था इस पे वीडियो बनाने के लिए, बट कहीं ना कहीं कुछ हो जाता था, वीडियो नहीं बन पाती थी। एंड अब मैंने डिसाइड करा है कि एक सीरीज़ में लेकर आ रहा हूँ जहाँ पे मास्टर क्लासेस हैं, पूरी प्लेलिस्ट है। सो यहाँ पे आज हम कवर करने वाले हैं vocal rider को, जो कि वेव्स की तरफ से आता है। काफ़ी इनक्रेडिबल प्लगइन है, काफ़ी अमेजिंग प्लगइन है, बहुत सिंपल है अगर आप इसको देखोगे। एंड ये मास्टर क्लास भी आई थिंक ज़्यादा बड़ी नहीं होने वाली है, बिकॉज ये जो प्लगइन है इसके कंट्रोल्स काफ़ी लिमिटेड हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को कर दो अभी के अभी लाइक, बिकॉज इसी टाइप के वीडियोस मैं इस चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो ये है मेरा एक प्रोजेक्ट एंड ये पिछले दो महीने से ऐसी पेंडिंग है, इस पर कुछ भी काम नहीं हो पाया है। मैं इस पर कुछ चीज़ें ट्राई कर रहा था एंड सडनली मेरे को याद आया कि मैंने वोकल को प्रोसेस तो कर लिया, लेकिन उसके बाद भी कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, डायनामिक रेंज में प्रॉब्लम आ रही थी। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे वो प्रॉब्लम थी। ये आप प्लगइन्स देख सकते हो, ये प्लगइन्स मैंने यूज़ करी हैं। सो यहाँ पे चलते हैं और ये है हमारी वेव फाइल। जैसा कि आप देख सकते हो, सिर्फ अगर आप बिगिनर भी हो देन आपको समझ में आएगा कि यहाँ से ये वेव फॉर्म चल रही है। एंड आप देख सकते हो इस जगह पे जो लाउडनेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, जैसा कि आप देख के ही बता सकते हो। एंड अगर इसको हम सुन के देखें, एक बारी सुनते हैं। मैं यहाँ से vocal rider को, चलो वोकल राइ-, हाँ vocal rider को ऑफ करना पड़ेगा तभी आप समझ पाओगे।
पाए मुझे तेरी,
थोड़ा सा स्टार्टिंग से।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी झूठा ही सही प्यार तो कर। मैं भूला नहीं हंसी मुलाकातें, बेचैन करके मुझको मुझसे यूं ना फेर नजर। रूठेगी ना मुझसे मेरे साथ या ये वादा कर, तेरे बिना मुश्किल है।
तो जैसा कि आप सुन सकते हो, साथ ही ये वादा करके, तो यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे लाउड हो रही थी वॉल्यूम। अब इसका क्या ऑप्शन है इसको कंट्रोल करने का, कि आप ऑटोमेशन क्रिएट कर सकते हो, फर्स्ट मेथड। लेकिन ऑटोमेशन क्रिएट करना कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाता है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है।
देन आपके माइंड में आ रहा होगा कि हम इस पे कंप्रेसर अप्लाई कर सकते हैं, हम इस जगह को लूप करेंगे एंड कंप्रेशन को अप्लाई कर देंगे, थ्रेशोल्ड को डाउन कर देंगे इस सेक्शन में, जिससे कि जो है ये लाउडनेस थोड़ी सी कम हो जाए, वॉल्यूम कम हो जाए। लेकिन उस केस में क्या होगा, अगर आपने कंप्रेशन यूज़ करा है तो आपका कहीं ना कहीं डायनामिक रेंज जो है ना वो थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे डायनामिक रेंज अच्छी है, लेकिन ये जगह पे ना काफ़ी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम आ रही है, लाउडनेस काफ़ी ज़्यादा है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम यूज़ करेंगे vocal rider. Vocal rider आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ऐड किया हुआ है एंड इसको एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी मैंने ऑफ किया था, इसको ऑन करते हैं, अगेन प्ले करते हैं, आप सुनना।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर। मैं भूला नहीं हँसी मुलाकातें, बेचैन करके मुझको मुझसे यूँ ना फेर नजर। रूठेगी ना मुझसे मेरे साथ या ये वादा कर, तेरे बिना मुश्किल है।
आपने अगर नोटिस किया होगा, आप ईयरफोन्स पे सुनोगे आपको समझ में आएगा, वो लाउडनेस अभी भी कहीं ना कहीं यहाँ पे है, लेकिन वो एक एक्सप्रेशन है। लेकिन अगर आप देखो सो यहाँ पे जैसे ये पार्ट आया था ना, वॉल्यूम डाउन हो गई थी। आप नीचे ये जो ऑटोमेशन है ना, ये भी कैसे क्रिएट करनी है मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा बिकॉज ये मास्टर क्लास है। तो जैसा कि आपने सुना, सॉन्ग चल रहा है, वोकल्स चल रहे हैं, जैसे ये सेक्शन आया है वॉल्यूम बस वहाँ पे थोड़ी सी लो हो गई है एंड वो इतने अच्छे तरीके से जेलअप हो रही है, जो हमारी डायनामिक रेंज है उसको पूरा का पूरा बरकरार रखे हुए है। कहीं भी ऐसा नहीं है कि डायनामिक रेंज कम हो रही है या फिर वो ओवर कंप्रेस्ड लग रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा इसलिए है, इतना अच्छा साउंड इसलिए कर रहा है बिकॉज यहाँ पे हमने कंप्रेशन को अप्लाई किया ही नहीं है। हमने जस्ट यहाँ पे एक तरीके से आप बोल सकते हो जो वॉल्यूम है उसकी ऑटोमेशन क्रिएट करी है वाया प्लगइन। ये जो ऑटोमेशन आप देख सकते हो ना, इस पे ड्रम्स का नाम है बट ये इसी की ऑटोमेशन है एंड ये क्रिएट हुई है इस प्लगइन के साथ। I know मैंने बहुत सारी वीडियोस भी देखी थी बट मेरे को vocal rider पे इतनी अच्छी वीडियोस नहीं मिली, सो मैंने आराम से टाइम लिया एंड इस प्लगइन को समझा, उसके बाद ये मैं मास्टर क्लास आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। And I am damn sure कि इस वीडियो को देखने के बाद जितने भी लोग वीडियो देखेंगे एंड ये प्लगइन अगर यूज़ करेंगे उनको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने वोकल मिक्सिंग में। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो ये है प्लगइन, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। ये है Waves Vocal Rider. यहाँ पे बहुत कम आपके पास जो है चीज़ें हैं, लाइक यहाँ पे है रेंज। रेंज बेसिकली आप सिलेक्ट करोगे। इस केस में एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा। अब यहाँ पे मैं नहीं चाहता कि ज़ीरो डी से ऊपर जाए। एंड कितना रिड्यूस हो आप ये देख सकते हो, नेगेटिव ट्वेल्व डी बी, यहाँ तक मैंने रेंज सेलेक्ट करी है, कितना नीचे जाएगा। एंड अगर मैं इसको, ये ज़ीरो पे है, अगर मैं इसको ऊपर करूँगा ना तो क्या होगा, रेंज में थोड़ा सा हमारा जैसे प्लस सिक्स डी बी है यहाँ पे, अभी फाइव पॉइंट सेवन है, तो क्या होगा जब वोकल हमारे अगर ज़ीरो डी बी से थोड़े से नीचे होंगे तो वो ऊपर की तरफ पुश करेगा, ऑटोमेशन ऊपर की तरफ बनेगी। लेकिन मैं वो नहीं चाहता था, सो मैंने इसको रखा है ज़ीरो पे। जैसे कि कोई भी अगर पीक्स आए इस एरिया पे आप देख सकते हो जहाँ पे लाउडनेस ज़्यादा है तो उसको वो नीचे कर दे। मैं सिर्फ लाउडनेस नीचे करना चाहता था, मैं ऊपर करना नहीं चाहता था। दैट्स वाई यहाँ पे मैंने इस टाइप से रेंज सेलेक्ट करी है। लेकिन अगर आपका कोई इस टाइप का वोकल है कि थोड़ा सा बहुत, अ, उसमें लाउडनेस कम है तो आप उसको यहाँ से रेंज के थ्रू बढ़ा भी सकते हो, वो ऊपर भी कर देगा। सो वाइसा वर्सा आप कर सकते हो, रिड्यूस भी कर सकते हो एंड वॉल्यूम को ऐड भी कर सकते हो। याद रखना ये जस्ट एक वॉल्यूम नॉब है। तो यहाँ से बेसिकली आपको रेंज सेलेक्ट करनी है। देन यहाँ पे है ये आपका राइडर, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे, अ, जो है अपने वोकल के हिसाब से जो इसको इंस्ट्रक्शन मिलेंगे ये काम करेगा। आपको एज सच इसमें कुछ छेड़ने का नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी रेंज ऊपर नीचे हो रही है, सो आपको ये नहीं छेड़ना है, आपको जस्ट रेंज सेलेक्ट करनी है। एंड अगर आप इस पर डबल क्लिक करोगे सो आप इसको मैनुअली भी यहाँ पे सेट कर सकते हो वैल्यूज़ को। देन हमारे पास है आउटपुट। आउटपुट क्या है, अगर यहाँ पे ज़्यादा रिड्यूस हुआ है सो यहाँ से आप इसको जो है मेकअप गेन काइंड ऑफ बोल सकते हो। लेकिन इस केस में क्या था, मुझे कंट्रोल करना था वोकल को, तो यहाँ पे मैंने क्या करा है, वोकल, अ, जो आउटपुट है वोकल्स पे वो मैंने ज़ीरो ही रखा है बिकॉज मुझे वो रिड्यूस करना था। यार एक तो मैं जब, अ, ट्यूटोरियल बना रहा होता हूँ, गूगल पता नहीं कहाँ से मेरी आवाज़ पकड़ लेता है। तो यहाँ से इस तरीके से अगर आपने ज़्यादा इसमें थोड़ा सा वॉल्यूम डाउन हुआ है कहीं ना कहीं, या फिर ज़्यादा डायनामिक रेंज है, सो यहाँ से आप आउटपुट भी एडजस्ट कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा लाउड हो रही है सो आप कम कर सकते हो, एंड अगर बहुत ज़्यादा कम हो रही है सो आप आउटपुट को ऐड भी कर सकते हो। सिंपल, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। एज सच कुछ इसमें चीज़ नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो, बहुत ही बेसिक कंट्रोल्स है। सिर्फ आपको यहाँ से रेंज सेलेक्ट करनी है। देन उसके बाद ऊपर आते हैं, सो यहाँ पे है टारगेट। टारगेट बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज टारगेट के थ्रू ही जब हम टारगेट को सेट करेंगे ना तो हम यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस देंगे। अब मैं फिर से प्ले करता हूँ ट्रैक को एंड आप सुनना एंड साथ में ये जो टारगेट है इस पे देखना कि जो लेवल्स है वो कहाँ तक जा रहे हैं।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर।
मैं भूला नहीं हँसी मुलाकातें, बेचैन करके मुझको मुझसे यूँ ना फेर नजर। रूठेगी ना मुझसे मेरे साथ या ये वादा कर तेरे बिना।
तो मेरे को लग रहा है कि आपको समझ में आ गया होगा। जिन लोगों को समझ में नहीं आया है तो उनको मैं बता देता हूँ। टारगेट बेसिकली आप यहाँ पे इस प्लगइन को इंस्ट्रक्शन दोगे कि मेरी जो वॉल्यूम है वो यहाँ से अगर ज़्यादा जाएगी तभी vocal rider जो है वो अपना काम करना स्टार्ट करेगा। लाइक इस केस में मैंने इसे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि कम करनी है वॉल्यूम को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टार्टिंग में इतनी ज़्यादा कुछ वॉल्यूम रिडक्श-, रिडक्शन यहाँ पे नहीं हो रहा था, vocal rider जो है काम नहीं कर रहा था। एक बारी मैं फिर से दिखाता हूँ।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी झूठा ही सही।
हल्का सा एक पीक थी यहाँ पे, देन उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे था एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा था। तो बेसिकली मैंने उसको बोल दिया है ये लेवल से जैसे ही एक्सीड होगा वॉल्यूम को नीचे कर देना। बहुत ही सिंपल भाषा में आप ये समझ सकते हो, लैंग्वेज में समझ सकते हो। मैं एक बारी देखता हूँ, यहाँ पे है नेगेटिव फोर्टीन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे अगर मैं इसको और कम करता हूँ, अब एक बारी सुनते हैं, आप देखना vocal rider अब ज़्यादा काम करेगा।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी झूठा ही सही प्यार तो कर।
आप देख सकते हो, आप सुन सकते हो, जो यहाँ पे वॉल्यूम है वो थोड़ी सी डाउन हो गई है, काफ़ी डाउन हो गई है। उसका सिंपल सा रीज़न ये है, जो हमने इसको टारगेट दिया था, टारगेट बेसिकली आप थ्रेशोल्ड समझ सकते हो। सो यहाँ पे उसी तरीके से vocal rider परफॉर्म करेगा, वर्क करेगा। सो यहाँ पे मैं इसको नेगेटिव फोर्टीन पॉइंट फाइव रख देता हूँ बिकॉज ये मेरे लिए परफेक्ट था। एंड इस सेक्शन में आप देख सकते थे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पीक्स जा रही थी, सो वो रिड्यूस हो रहा था। आप यहाँ पे देख भी सकते हो टारगेट वाले, अ, जगह पे।
मुझसे मेरे साथ या ये वादा कर तेरे बिना।
बेसिकली जो ये सेक्शन था मुझे उसी की वॉल्यूम डाउन करनी थी। अगेन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा यहाँ पे कंप्रेशन अप्लाई नहीं हो रहा है, ये just volume automation kind of आप बोल सकते हो, वॉल्यूम अप डाउन हो रही है। सो बहुत ही सिंपल है टारगेट। देन उसके बाद यहाँ पे हमारे को मोड मिलता है फास्ट और स्लो। मैंने बेसिकली जितना अभी तक इसको ट्राई किया है वो स्लो पे करा है एंड मेरे को अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। फास्ट पे आई थिंक जो आपके थोड़े से ट्रांजिएंट है उस पर भी थोड़े से आई थिंक वो, अ, इतने ज़्यादा जल्दी नहीं होंगे, बट स्लो पे अगर आप रखोगे वोकल्स पे, नॉर्मल सॉफ्ट वोकल्स पे, तो बेटर रहेगा। आप फास्ट भी ट्राई कर सकते हो। देन उसके बाद यहाँ पे सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी में आप सिलेक्ट कर सकते हो क्या सेंसिटिविटी रहनी चाहिए प्लगइन की जो ये रिडक्शन करेगा। सो यहाँ पे आपको मैं ज़ीरो पे ही रखता हूँ, मेरे लिए परफेक्ट वर्क करता है। देन यहाँ पे है म्यूज़िक, ये बेसिकली आपका साइड चेन के साथ वर्क करेगा। साइड चेन वाले पोर्शन को अभी हम नहीं डिस्कस करेंगे, जस्ट हम डिस्कस करेंगे कैसे आप अपने जो वोकल्स हैं उसमें डायनामिक रेंज को प्रिजर्व कर सकते हो, वो रख सकते हो, एंड कहीं पे अगर लाउडनेस ज़्यादा है उसको कम करके भी अपने जो वोकल की डायनामिक रेंज है उसको एज इट इज़ रख सकते हो। सो ये है, सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं। आपको लग रहा होगा कि क्या यार इतनी सी चीज़ें थी। हाँ जी, इतनी सी चीज़ें थी, लेकिन अब इंटरेस्टिंग पार्ट शुरू होता है। अगर आप प्लगइन के नीचे देखोगे सो यहाँ पे है ऑटोमेशन। ऑटोमेशन में यहाँ पे अभी ऑफ है, राइट है एंड रीड है। इस प्लगइन के थ्रू जो रिडक्शंस हो रहे हैं, वॉल्यूम जहाँ जहाँ नीचे जा रही हैं, आप उसकी ऑटोमेशन क्रिएट कर सकते हो। जी हाँ, मैंने करी भी हुई है जिसका नाम ड्रम्स है, तो मैं आपको करके भी दिखाऊंगा। पहले मैं बता देता हूँ ऑफ पे क्या होता है। जब ऑफ पे होगा दैट मीन्स ये प्लगइन वर्क कर रही है, एंड राइट पे जब हम करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेशन रीड, सॉरी जब राइट पे करेंगे तो ऑटोमेशन जो है वो यहाँ पे हम ऑटोमेशन को एक तरीके से कैप्चर करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। एंड रीड पे क्या होगा, अगर ये जो प्लगइन, आई मीन क्या हो गया है, मैं क्या बोल रहा हूँ, सो, यहाँ पे ये जो ऑटोमेशन ऑलरेडी हम कर चुके हैं रिकॉर्ड, उसको अगर हमें रीड करना है सो हमें रीड मोड पे जाना होगा। सो यहाँ पे रीड पे जाएंगे एंड इसको कर देंगे हम प्ले।
मुझसे मेरे साथ तेरी सभी बातें, एक बार है दीवानी झूठा ही सही।
तो बेसिकली इसका मतलब क्या है, ये प्लगइन अब इस ऑटोमेशन को रीड कर रही है, ये अपना दिमाग नहीं चला रही है, ये इस ऑटोमेशन को रीड कर रही है। एंड अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप एफ एल स्टूडियो में इसकी जो ऑटोमेशन है उसको रिकॉर्ड कैसे करोगे। तो यहाँ पे हमें आना है राइट मोड पे, उसके बाद यहाँ पे हमें करनी है रिकॉर्डिंग। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे स्टार्टिंग में ले जाता हूँ और उसके बाद रिकॉर्ड करेंगे, रिकॉर्ड के बटन पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे आपको करना है नोट्स एंड ऑटोमेशन पे क्लिक, और अब हम प्ले करेंगे सिंपल।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार है दीवानी झूठा ही सही प्यार तो कर। मैं भूला नहीं हंसी मुलाकातें, बेचैन करके मुझको मुझसे यूं ना फेर नजर। रूठेगी ना मुझसे मेरे साथिया ये वादा कर, तेरे बिना मुश्किल है जीना मेरा मेरे दिलबर।
अभी मैंने वॉल्यूम डाउन कर दी है, जस्ट आउटपुट यहाँ पे डिक्रीज करा है मैंने, जो स्पीकर स्टूडियो मॉनिटर है। यहाँ पे आप सामने देख सकते हो ऑटोमेशन जो है वो रिकॉर्ड हो रही है, जैसा कि आपके सामने है, आप देख भी सकते हो। पहले की जैसे ही है, लेकिन शायद आप में से कुछ लोग कंफ्यूज होंगे कि हमारे पास अगर ऑटोमेशन ही नहीं है तो कैसे करेंगे।
जरा जरा बहकता है बहकता है आज
तो यहाँ पे एक काम करते हैं, इसको मैं स्टॉप करता हूँ तो ये आप देख सकते हो ये न्यू ऑटोमेशन रिकॉर्ड हो चुकी है। लेकिन अगर आपको डाउट है ना कि ये ऑटोमेशन पहले से थी तो यहाँ से मैं इसको डिलीट ही कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑटोमेशन को रिमूव कर दिया है जो पहले रिकॉर्ड हुई थी। अब अगेन हम ऑटोमेशन को रिकॉर्ड करेंगे। सबसे पहले आपको एफ फोर प्रेस करना है, एक न्यू पैटर्न क्रिएट करना है, बिकॉज ये जो ऑटोमेशन है ये पैटर्न में ही रिकॉर्ड होती है। सो यहाँ पे हम इसको नाम दे देते हैं वोकल ऑटोमेशन, एंड यहाँ पे इसको कलर भी दे देते हैं सेम वोकल जैसा। और अब करते हैं रिकॉर्ड। रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद note and automation, notes and automation play करेंगे।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार ऐ दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर। मैं भूला नहीं हँसी मुलाकातें, बेचैन करके मुझको मुझसे यूं ना फेर नजर। रूठेगी ना मुझसे मेरे साथिया, ये वादा कर, तेरे बिना मुश्किल है जीना मेरा। मेरे दिल भर जरा जरा बहकता है महकता है आज तो तेरा तन बदन। तू प्यासी है तुझे भर लूं अपनी बाहों में, हाँ मेरी कसम तुझको सनम दूर कहे ना जा, ये दूरी कहती है पास मेरे आजा रे।
तो यहाँ पे ऑटोमेशन रिकॉर्ड हो चुकी है एंड यहाँ पे अब ये रीड मोड पे है, ये ऑटोमेशन रीड करेगा। अब अगर यहाँ से मैं इसको नेगेटिव भी कर देता हूँ, अब क्या है, अगर मैं यहाँ से प्ले करता हूँ
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें एक बार।
तो जैसे कि आप सुन सकते हो कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी जो ये ऑटोमेशन है वो रिकॉर्ड हो चुकी है। एंड अगर यहाँ पे आप देख सकते हो मैं कुछ भी सेटिंग्स को छेड़ता हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे ऑटोमेशन ऑलरेडी हम रिकॉर्ड कर चुके हैं। एंड अगर आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इसको नेगेटिव मैंने कर दिया है, बिल्कुल एक्सट्रीम कर दिया है। अब अगर मैं इसको ऑफ पे करता हूँ, मैं प्ले करता हूँ,
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें।
अब यहाँ पे क्या हुआ है, जो प्लगइन है वो अगेन वर्क करना स्टार्ट कर दिया है। वो अब इसके एक्चुअल में यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड था, जो टारगेट था, वो अब उसको सर्च कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे वॉल्यूम को वो नीचे करेगा, डिक्रीज करेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो, ऑटोमेशन अगर आपने एक बार रिकॉर्ड कर लिया एंड कुछ ऊपर नीचे हो भी जाता है, देन आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट रीड मोड पे इसको रखो एंड आपका काम जैसा आपने पहले रिकॉर्ड करा था वो वैसे ही आएगा,
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें एक बार ऐ दीवानी।
जैसा कि आप देख सकते हो। तो ये थी आज की मास्टर क्लास जहां पे हमने डिस्कस करा एक प्लगइन को जिसका नाम है Waves Vocal Rider. काफ़ी अमेजिंग प्लगइन है, काफ़ी अमेजिंग प्लगइन है। अगर आप सोच रहे हो कि आप ज़्यादा कंप्रेसर, दो कंप्रेसर ऐड करके यहाँ पे इसको जो है कंट्रोल कर सकते थे, बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है। कहीं ना कहीं आपकी जो डायनामिक रेंज है वो कहीं ना कहीं उसमें कंपनसेशन आएगा ही, वो कंपनसेट होगी, थोड़ी सी रिड्यूस वो होगी। एंड vocal rider, आप शायद आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि vocal rider का जो काम है वो हम ऑटोमेशन खुद भी मैनुअल ड्रॉ कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हो यार, बिल्कुल कर सकते हो। अगर आपको कहीं पे जाना है आप पैदल भी जा सकते हो, बाइक से भी जा सकते हो, आप आ, कार से भी जा सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो इन द सेम वे अगर आपको ऑटोमेशन क्रिएट करनी है, यहाँ पे आप प्लगइन से भी कर सकते हो एज वेल एज जो है आप मैनुअल भी कर सकते हो, लेकिन मैनुअल में आपको काम ज़्यादा करना पड़ेगा। एंड अगर आप एक प्लगइन लेते हो एंड काफ़ी सस्ती प्लगइन है, बहुत ही सस्ती प्लगइन है, तो अगर आप इसको लेते हो काफ़ी ज़्यादा आपका काम ईजी हो जाएगा एंड क्विक हो जाएगा। एक चीज़ यहाँ पे मैं और ऐड करना चाहूँगा, अगर आपको लग रहा है कि vocal rider को यूज़ करके आपको काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल मिल जाएगा अपने वोकल्स पे, आपको कंप्रेसर की ज़रूरत नहीं होगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने वोकल चेन पे आप देख सकते हो ये है vocal rider एंड उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने C L A two A भी यूज़ करा है, कंप्रेसर भी यूज़ करा है, लेकिन कंप्रेसर जो मैंने यूज़ करा है वो बहुत ही स्लाइटली सा यूज़ करा है, गेन रिडक्शन बहुत ही उसमें कम है, स्लाइटली सा है, जिसके थ्रू एक हल्का सा कैरेक्टर मिल गया है वोकल्स को, लेकिन डायनामिक रेंज पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है, ओवर कंप्रेस्ड बिल्कुल भी साउंड नहीं कर रहे हैं। आई होप ये मास्टर क्लास आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी एंड आपको कुछ ना कुछ इससे हेल्प तो मिली ही होगी। वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अगर आपके मन में और भी कोई डाउट्स हैं या फिर क्वेरीज हैं, कमेंट सेक्शन खुला है, आप मेरे से नीचे पूछ सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।